अमृतपाल को लेकर Dibrugarh Jail पहुंच चुकी है पुलिस। आज सुबह अमृतपाल को गिरफ्तार किया गया था। आपको बता दें कि मोगा से डिब्रूगढ़ लेकर पुलिस पहुंच चुकी है। बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, 36 दिन बाद आज आखिरकार भगौड़े अमृतपाल को गिरफ्तार कर लिया गया है। मोगा से गिरफ्तारी हुई और ये तस्वीरें आप देख रहे हैं किस तरह से डिब्रूगढ़ Dibrugarh Jail पहुंचा है Amritpal Singh.
अमृतपाल जब दुबई से पंजाब आया था और पंजाब में आकर उसने श्री आनंदपुर साहब में अमृतपान किया था और अक्टूबर 2022 को इसी रोडे गांव में भारी इकट्ठ होता है, जहां पर उसको वारिस पंजाब दे का चीफ बना दिया जाता है। फिलहाल हम ग्राउंड जीरो में रोडे गांव में हैं, जहां पर अमृतपाल को वारिस पंजाब दे का चीफ बना दिया गया था और इसी गांव के गुरुद्वारा साहिब में जो संत जरनैल सिंह भिंडरावालों की याद में ये गुरुद्वारा साहिब बनाया गया है, जहां पर ही अमृतपाल ने आज पुलिस द्वारा दावा किया जा रहा है कि उसको गिरफ्तार किया, जहां के स्थानीय लोग बता रहे हैं कि उसने आत्मसमर्पण किया है। लेकिन फिलहाल हम दिखा रहे हैं कि इसी गुरुद्वारा साहब में रात भर अमृतपाल रहा और रात भर रहने के बाद अमृतपाल सुबह इसी गुरुद्वारा साहब में आकर संत जरनैल सिंह भिंडरावालों की जो तस्वीर लगी है उसके सामने से माथा टेकता है और माथा टेकने के बाद पाठ करता है और पाठ करने के बाद बाहर आता है। तो जहां पर जो सिविल ड्रेस में पुलिस के अधिकारी तैनात होते हैं तो उसको गिरफ्तार कर लेते हैं। बेशक जहां के स्थानीय लोग कहते हैं कि अमृतपाल ने जो आत्मसमर्पण किया है। फिलहाल अब देखने वाली बात होगी कि अमृतपाल ने आत्मसमर्पण किया है जहां अमृतपाल को गिरफ्तार किया गया है। कैमरामैन इंद्रजीत के साथ विशाल अंग्रेज, news 24, रोडे गांव, मोगा। अमृतपाल को गांव रोडे के गुरुद्वारा साहिब में गिरफ्तार करने का पुलिस द्वारा दावा किया जा रहा है। फिलहाल जहां पर जो सेवक हैं, सेवक भी आपको दिखाई दे रहे हैं कि किस तरह से जहां पर सेवक हैं। ये बताएं कि अमृतपाल यहां पे कब आ गया था?
हमें तो नहीं मालूम, वैसे वो कह रहे हैं रात को ही आ गया था।
अच्छा, तो रात को सुबह कितने बजे उसको पुलिस ने अपनी हिरासत में ले लिया और पुलिस यहाँ पे कितनी तादाद में थी?
नहीं, पुलिस नहीं थी, उन्होंने खुद ही गिरफ्तारी दी है। ये तो पुलिस अब जानबूझकर कह रही है।
अच्छा,
कोई पुलिस नहीं थी। सवेरे माता आए थे हमारे और उन, उन्होंने बताया कर बाद में हम भी आए तो हमने देखा कोई पुलिस नहीं थी।
हम्म, तो
कुछ कुछ अधिकारी थे, वो भी सिविल वर्दी में थे, ऐसा कोई नहीं था, बिल्कुल नॉर्मल था।
तो रात कितने बजे अमृतपाल गुरुद्वारा साहिब में आ गया था?
ये तो नहीं हम कह सकते, ये तो हम नहीं कह सकते, हमें नहीं यही पता।
तो जिस तरह की वीडियो सामने आई है, तो इसी गुरुद्वारा साहब के अंदर अमृतपाल ने पाठ किया और पाठ करने के बाद माथा टेका, तो उसके बाद पुलिस ने उसको हिरासत में ले लिया।
नहीं नहीं, पुलिस ने नहीं, उन्होंने खुद ही गिरफ्तारी दी है। ये तो अब पुलिस कह रही है, ये गिरफ्तारी उन्होंने खुद ही दी थी।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
बलजिंदर सिंह।
तो आप यहीं पे रहते हो,
हाँ, पास में ही घर है।
यहीं पे सेवा करते हो?
हाँ जी, हाँ जी।
ये थे बलजिंदर सिंह जो बता रहे थे कि इसी गुरुद्वारा साहिब में अमृतपाल रात को आया था, इसी गुरुद्वारा साहिब में ठहरा था और वहीं पर पुलिस के समक्ष इसी गुरुद्वारा साहिब में यहाँ पर उसने सरेंडर कर दिया था, क्योंकि ये गुरुद्वारा साहिब भी संत जरनैल सिंह भिंडरावालों की याद में यहाँ पर बनाया गया है और ये उनका जन्म स्थान है जहाँ पर ये गांव भी है और यहीं पर ही अमृतपाल की इसी गांव में दस्तारबंदी भी हुई थी। कैमरामैन इंद्रजीत के साथ विशाल इंग्लिश news 24, गांव रोडे मोगा। आखिर 36 दिनों के बाद अमृतपाल पुलिस की पकड़ में आ चुका है और यही कारण है कि गांव रोडे के गुरुद्वारा साहिब में रात भर रहा और वहीं पर गुरुद्वारे में किस तरह से रहा। इस समय हमारे साथ यहाँ के एक श्रद्धालु हैं गुरदेव कौर, जो चश्मदीद हैं उस टाइम के जब छः बजकर पैंतालीस मिनट पर अमृतपाल को पुलिस ने अपनी हिरासत में ले लिया। गुरदेव कौर जी, क्या कहेंगी आप, आप सुबह कितने बजे गुरुद्वारा साहिब में आई?
ਉਹ ਜੀ ਅ- ਅਸੀਂ 6 ਵਜੇ ਆਏ ਆ, ਸਾਢੇ ਕੁ ਉਹ ਬਸ ਸੱਤ ਕੁ ਵਜੇ, ਸਾਢੇ ਕੁ ਛੇ, ਬਸ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਸੀ।
तो क्या अंदर अमृतपाल क्या कर रहा था गुरुद्वारा साहिब में?
ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਏ ਆ 6 ਵਜੇ, ਉਦੋਂ ਆ ਕੇ ਉਹਨੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ ਜੀ। ਮੁੜ ਕੇ ਉਹਨੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾ ਕੇ ਕੋਈ ਉਹਨੇ ਬੁਲਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕੋਈ ਉਹਨੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਇੱਧਰਲੇ ਗੇਟ ਲੰਘ ਗਏ ਬਸ।
तो एक वीडियो भी दिखाई दे रही है कि अंदर जो संगत थी, कितनी संगत थी और संगत को वो बोल भी रहा था वीडियो में।
ਹਾਂ, ਸੰਗਤ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ, ਸੰਗਤ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਬੁੜੀਆਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੰਗਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ।
हम्म।
ਹਾਂ।
तो कुछ लोगों के साथ उसकी बातचीत भी हुई होगी?
ਨਾ, ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਉਹਨੇ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰੀ, ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਉਹਨੇ ਕਰੀ, ਕੋਈ ਉਹਨੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰੀ ਨਾ।
तो अंदर संत जरनैल सिंह भिंडरावालों की तस्वीर लगी हुई है जो बड़ी सारी लगी हुई है गुरुद्वारा साहब में,
ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ, ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ ਥੱਲੇ ਭੋਰੇ 'ਚ, ਹਾਂ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ।
तो वहां पर बैठकर उसने पाठ भी किया था।
ਉਹ ਉਹ ਜੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਗੱਲ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਐਵੇਂ ਆਪਾਂ ਅਮ, ਗੁਰੂ ਘਰ ਖੜੇ ਆ, ਗੱਪ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨਾ ਜਮਾਂ ਵੀ ਨਾ।
तो आप वहां पे क्या कर रही थी, किस समय आप कहाँ पे थी?
ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦਾ ਉਦੋਂ ਵੇਖਿਆ ਵਾ, ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਕਿਤੇ ਵੇਖਿਆ ਨਾ, ਆਪਾਂ ਪੁਲਿਸ ਵੇਖੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਚਲੇ ਗਏ ਫਿਰ।
तो यहाँ पे जब बाहर आए और जब अंदर जाने लगे तो यहाँ पर पुलिस ने पूरी तरह घेराबंदी की हुई थी, जब पुलिस की काफ़ी गाड़ी है जी।
ਪੁਲਿਸ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪੁਲਿਸ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇੱਥੇ, ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਪੁਲਿਸ ਤਾਂ, ਗੱਡੀਆਂ ਖੜੀਆਂ ਸੀ, ਪੁਲਿਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜੀ ਨਾ, ਕੋਈ ਸਿਵਲ ਵਰਦੀ ਚ ਆਪਾਂ ਵੇਖੇ ਆ ਨਾ ਦੂਜੇ ਵੇਖੇ ਆ, ਬਸ ਉਹੀ ਵੇਖੇ ਆਪਾਂ ਸੰਤ ਇਕੱਲੇ।
अच्छा, अच्छा, ये थी गुरदेव कौर जो बता रही थी कि उस समय के हालात किस तरह के थे। कैमरामैन इंद्रजीत के साथ विशाल इंग्लिश news 24, रोडे गांव मोगे।